Hello guys, welcome to online English class by ANSHUL sir. Class 8th students, in this video you are going to have writing section diary entry. Diary entry लिखने के पहले सबसे पहले ये जानेंगे कि ये DIARY ENTRY एक लॉन्ग क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड में पूछा जाता है और इसको लिखने की इम्पोर्टेंट टिप्स क्या होती हैं। तो DIARY ENTRY कितने मार्क्स की आती है इसके लिए जानेंगे कि DIARY ENTRY 10 मार्क्स की आती है। इसके बाद ये कौन से क्वेश्चन में आती है, तो क्वेश्चन होता है एग्जाम में थर्ड, ये थर्ड क्वेश्चन में पूछी जाती है DIARY ENTRY। और आइए एक क्वेश्चन के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करेंगे कि DIARY ENTRY को हम कैसे लिखते हैं। हेयर DIARY ENTRY का क्वेश्चन और उसका फॉर्मेट एक साथ दिया गया है, तो क्वेश्चन को रीड करते हैं। Today you celebrate Independence Day at your school, but you are not satisfied with the attitude of people towards freedom. They consider that they are free to spoil the country and solid its image. तो ये DIARY ENTRY आपको लिखनी है। सबसे पहले DIARY ENTRY को लिखने के लिए डे एंड डेट, उसके बाद टाइम। टाइम अक्सर हम पीएम में लिखते हैं क्योंकि DIARY ENTRY हम खाली समय अपना शाम को या रात में लिखते हैं। और उसके बाद आता है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन क्या होता है, जैसा कि आप जानते हैं कि salutation dear diary, dear diary के बाद फिर hello diary, hello diary, my adorable diary and my friend. उसके बाद आप देखेंगे कि ये जो पैरा है, तो पैरा में जैसे कि स्टार्टिंग पैरा, स्टार्टिंग पैरा में हम फ्रेंडली लैंग्वेज का यूज करते हैं। और अब हम सबसे इम्पोर्टेंट टिप्स जानने वाले हैं जिसमें हम 100% मार्क्स गेन करते हैं कि DIARY ENTRY केवल दो सब्जेक्ट में लिखी जाती है, आई और बी। केवल दो सब्जेक्ट का यूज कर सकते हैं क्योंकि ये पर्सनली होती है, इसमें जो कोई कठिन टोन यूज नहीं की जाती है। उसके बाद हम जानेंगे कि DIARY ENTRY को पास्ट टेंस में लिखा जाता है, only in past, past tense. उसके बाद ये जो हम बॉडी लिखने के कंप्लीट कर देते हैं तो लास्ट में हम अपना एक्सपीरियंस शो करते हैं कि हमारा जो DIARY ENTRY जो हम लिख रहे थे, जहाँ पर भी हम किसी विजिट पर गए थे या हमें कोई भी फंक्शन अटेंड किया था, तो उस फंक्शन का जो हमारा एक्सपीरियंस है वो हमारे सबसे लास्ट में लिख देते हैं। और उसके बाद लिख देते हैं सिग्नेचर। सिग्नेचर का मतलब जो भी DIARY ENTRY को लिख रहा होता है वो अपना नाम लिख देता है, क्योंकि ये हमारा पर्सनल डिटेल होता है। हमारा ये पर्सनल डिटेल सीक्रेट भी रहता है और पब्लिक भी रहता है, इसलिए हम अपना नाम लिख देते हैं। Thank you for watching this video.